NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम एक बार फिर रफाल के मुद्दे पर बात करेंगे डी रघुनंदन हमारे डिफेंस एनालिस्ट के साथ। सुप्रीम कोर्ट का आज फैसला आ गया है रफाल के मामले में रघु, जिसमें उन्होंने खारिज कर दी है पिटीशन है एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी के लिए, और उन्होंने जो कुछ अपने जो अपने स्टेटमेंट्स, जो, जो जजमेंट में कुछ एक चीज़ों का जिक्र किया है, उससे साफ जाहिर होता है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में ज़्यादा जाना नहीं चाहता है और उन्हें कोई विशेष दिक्कत या त्रुटियां इस इस डील में नज़र नहीं आई। तो रघु, सबसे पहला मेरा सवाल है कि 126 का लगभग पिचानवे प्रतिशत जो डील लगभग तय हो चुका था, उस डील को खारिज करके एक 36 फाइटर जेट को खरीदना, क्या ये अपने आप में एक चौंकाने वाला निर्णय नहीं था?
बिल्कुल। आ, मैं इसका जवाब देने से पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज उच्च न्यायालय ने जो अपना जजमेंट दिया है, हमें उसको एक तरफ में रखना चाहिए और जो इसमें मुद्दे इन्वॉल्व हैं उसको हमें अलग से देखना चाहिए। क्योंकि मेरा ये मानना है कि उच्च न्यायालय ने बेसिकली ये एक स्टैंड लिया है इसमें कि इसमें न्याय का मामला हमें नहीं दिखता और जहां बाकी चीज़ें हैं, फैसला कैसे लिया, फैसला सही था या नहीं लिया, उसमें प्रोसेस ठीक से लिया गया या नहीं गया, इसमें हम पढ़ना नहीं चाहते। क्योंकि ये भी आप सोचिए कि पिटिशन ने आ, ये दर्ज किया था कि ये court appointed inquiry, court monitored inquiry होनी चाहिए। तो अगर उच्च न्यायालय ने उस पिटिशन के पक्ष में कुछ बोला होता तो अपने सिर के ऊपर उस इंक्वायरी का लेना बोझ भी बढ़ता है।
बोझ भी ले लिया।
तो मेरे ख्याल से इस मामले को लेके उच्च न्यायालय ने कहा भाई हम इसमें पढ़ना नहीं चाहते, ये राष्ट्र सुरक्षा का मामला है, जो सरकार ने फैसला लिया वो अपने आप जाए, सरकार के अंदर जो प्रोसीजर है उसको आप एक्सप्लोर कीजिए। तो पर जहाँ तक मेन मुद्दे का सवाल है, बहुत सोच समझ के 10 साल के बाद वायुसेना ने कहा था कि हमें 126 MMRCA जहाज़ चाहिए और उसमें सिलेक्शन में उन्होंने रफाल एयरक्राफ्ट को चुना था। अब जाहिर है कि आपको अगर 126 की ज़रूरत है और वायुसेना को अब मिले हैं केवल 36, तो इसमें आपको धक्का तो पड़ेगा।
इसमें सुरक्षा के मामले में आपको आ, आप पीछे हटे हैं और जो बार बार वायुसेना के सीनियर अफसर बार बार कहते आए हैं कि भारत में जहाँ बयालीस स्क्वाड्रन होने चाहिए अब मुश्किल से इकतीस बत्तीस स्क्वाड्रन रह गए हैं। आपने खुद मतलब अब इसको सात स्क्वाड्रन कम होते हुए आपने सामने देखा है इसमें। तो ये ज़ाहिर है कि ये अच्छा फैसला नहीं था और इसीलिए फिर तुरंत उसके बाद सरकार ने एक नया टेंडर निकाला है 110 और जहाज़ के लिए, पर वो अलग मुद्दा है।
लेकिन जब 36 का निर्णय लेने के बाद, उस निर्णय लेने के बाद जो प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर है रक्षा मंत्रालय का, उसका पालन किया गया है। मतलब एक बार निर्णय लेने के बाद, जबकि होता है दूसरी तरह की से। इस इस बारे में भी सुप्रीम कोर्ट का ये मानना, ये कहना कि उन्हें कोई गलती नज़र नहीं आई है प्रोसीजर के मामले में, ये कहाँ तक सही लगता है? खास करके वो वहाँ जहाँ की उन्होंने 2016 में अमेंडमेंट लाए हैं ऑफसेट को लेकर, जिसका कि रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट है, जिसके तहत राफाल को पूरी छूट मिली कि वो किसे चुने।
मेरे ख्याल से उच्च न्यायालय ने जो ब्रॉडली ओपिनियन अपना दिया है इस आ, मामले में, अपनी राय जो दी है, जैसे मैंने कहा वो राय इस प्रकार दी है कि हम इस मामले में पढ़ना नहीं चाहते, ये सरकार ने फैसला लिया है, हम उसमें जाना नहीं चाहते। पर ये एक मुद्दा है प्रोसीजर के बारे में जहाँ पे लगता है जजमेंट की भाषा से कि उच्च न्यायालय ने कहीं ना कहीं एक अपनी राय बता ज़ाहिर कर रही है कि ये सही था या गलत था। और मेरा मानना यह है, ये अफसोसजनक है उच्च न्यायालय को इसके बारे में अगर उच्च न्यायालय का ये स्टैंड था कि हम इस पे पढ़ना नहीं चाहते तो इस मामले में भी उनको कहना चाहिए था प्रोसीजर के बारे में हम कुछ नहीं कहना चाहिए। पर ये कहना कि प्रोसीजर में हमें गलती नहीं लगती, ये काफ़ी अचंभे वाली बात है, क्योंकि ये स्पष्ट है कि प्रधानमंत्री ने फ्रांसीसी प्रधानमंत्री के साथ खड़े होके जब अनाउंसमेंट किया कि हम 36 जहाज़ खरीद रहे हैं, पब्लिक में दुनिया के सामने कर रहे हैं, तो ये फैसला ही हुआ।
ये इसको आप कैसा कह सकते हो कि फैसला नहीं है?
इंटेंट नहीं था क्या?
क्या इसके बाद जब आपने डिफेंस प्रोक्योरमेंट कमेटी की मीटिंग बुलाई, उसमें वायुसेना के चीफ जो है क्या कह सकते थे क्या हम इसमें सहमत नहीं हैं, आप इसको वापस लो? ये मुमकिन ही नहीं है। प्रधानमंत्री ने जब पब्लिक में एक फैसला लेके अनाउंस कर दिया तो इसका मतलब वायुसेना भी कहेगा ठीक है सर, अब आपने कर लिया, अब आप हमारे बाकी नब्बे का क्या करोगे? यही कह सकता है वायुसेना। अब उसके मेरिट्स फैसले पे कि क्यों लिया जी, हम इसको अब उल्टा कीजिए, ये कोई नहीं करेगा, ना कोई अफसर करेगा।
वो नहीं कर
डिफेंस मंत्रालय के जो लोग बैठते हैं एक्विजिशन काउंसिल में, वो भी क्या कहेंगे।
सकते। तो इसका मतलब यह है कि रेटिफिकेशन के रूप में ये किया गया है।
तो एग्जैक्टली, ये पूरा जो है प्रधानमंत्री के अनाउंसमेंट करने के बाद बाकी जितने कमिटीज़ हैं वो रबर स्टैंप जिसे कहते हैं वो छापा मार दिया उस पर और उसको रेटिफाई कर दिया। ये गलत बात है, क्योंकि अगर आपने इतने दस साल से ये डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर को बनाते बनाते अमेंड करते दस साल लगे हैं भारत में, और इसका मकसद ही ये था कि इसमें पारदर्शिता और स्पष्टता हो कि आप फैसला कैसे ले रहे हैं। अगर आपने इस प्रकार के फैसले को अलाउ कर दिया कि प्रधानमंत्री जाके कुछ भी अनाउंस कर दे, उसके बाद हम बैठ के ठप्पा मारेंगे, तो ये डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर का कोई मतलब ही नहीं है। तो ना ही वो वो क्या फ़र्क पड़ता है फिर।
सुप्रीम कोर्ट का ये भी कहना है कि उन्हें कोई कमर्शियल बायस नज़र नहीं आया है ऑफसेट को लेकर। उसमें दो चीज़ें मेरे दिमाग में आई जिसके बारे में रघु मैं चाहता हूँ आप, आपका जवाब। पहला तो ये कि ये कमर्शियल डील था क्या? दूसरा ये क्या रक्षा मंत्रालय को नेशनल सिक्योरिटी का जो हाँ मुद्दा है, कोई सुपरवाइजरी ओवरसाइट की ज़रूरत नहीं है?
इसी ये मैं जब से ये ऑफसेट्स के क्लॉज बने हैं और डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर ने एक के बाद एक संशोधन लाए हैं, जिससे ऑफसेट्स का जो मेन मकसद है, जो आपका गोल है कि ऑफसेट्स आप क्यों लागू कर रहे हैं, उसको आपने डाइल्यूट करते गए। और मेरी इसमें आपत्ति कई सालों से रहा है, जिससे कि ऑफसेट्स का मकसद क्या है, केवल पैसे के मामला नहीं है कि आपने इतने हज़ार करोड़ खर्च कर दिए, उसमें से आधा तो कम से कम भारत के अंदर खर्च हो जाए।
अब जैसे एक कंपनी है, उससे आपने एक हवाई जहाज़ ख़रीदा, तो ऑफसेट्स का मतलब होता है कि धीरे धीरे उस नई एडवांस टेक्नोलॉजी को भारत के अंदर लाया जाए, हमारी जो औद्योगिक शक्ति है और क्षमता है उसको बढ़ावा आ, मिले, पुर्जे बनाने से लेके फिर बड़े बड़े विंग्स और फ्यूजलाज एयरक्राफ्ट के बड़े पुर्जे, इंजन वगैरह कि ये बने धीरे, वो हैसियत हासिल हो तुम्हारे हाथ में।
पुर्जे मिलाने से लेकर।
अगर केवल कमर्शियल मकसद होता तो आप उनको कहते कि भाई आप यहाँ पे स्कूटर बना दो, रेफ्रिजरेटर बना दो, कुछ भी कर लो, उससे आपको क्या फ़ायदा हो रहा है। तो ऑफसेट्स को जब आपने डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर के अंदर जो उसका मकसद है, और आज भी लिखित में ऑफसेट्स क्लॉज का क्या ऑब्जेक्टिव है उसकी शुरुआत में ही ये लिखा हुआ है कि ऑफसेट्स का मकसद ये है।
उसकी प्रस हाँ सही है,
तो आपने अगर उसको इतना डाइल्यूट कर दिया तो फिर ऑफसेट्स में कुछ बात ही नहीं बची, फिर तो वो कमर्शियल ही हो जाता है।
फिर वो कमर्शियल रह जाता है। एक और सवाल जिसके बारे में कि सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट में ज़्यादा कुछ चिंता नहीं दिखाई दी, वो सॉवरेन गारंटी को लेकर है। हम आठ बिलियन यूरो खर्च करके 36 एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं। हमने जो पैसे एडवांस दिए हैं वो बगैर किसी सॉवरेन गारंटी के हमने एडवांस दिए हैं। ये बात अलग है कि लेटर ऑफ कंफर्ट दिया है, लेकिन लेटर ऑफ कंफर्ट में कोई ज़्यादा वजूद नहीं है उसका आ, कानूनी नज़र से। तो सॉवरेन गारंटी का न रहना आ, और इतना इतनी इतनी बड़ी मुद्रा हम खर्च करने जा रहे हैं, उसके बारे में रघु क्या कहना?
देखिए, फिर मैं कहूँगा कि उच्च न्यायालय ने क्या कहा और मेरिट्स ऑफ the issue क्या है, इनको हमें अलग देखना चाहिए। उच्च न्यायालय ने कॉन्ट्रैक्ट के बारे में ये कहा है कि कॉन्ट्रैक्ट कई प्रकार के होते हैं, उसमें किस प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट कैसे बनता है वो अलग-अलग सिचुएशन के मुताबिक चेंज होता है, हम इस पर कुछ कहना नहीं चाहते। तो उच्च न्यायालय ने तो ये कह दिया। अगर हम उस जजमेंट के बारे में उसको अलग करें और मेरिट्स में देखें, मुझे लगता है कि अगर सरकार ने यकायक ये फैसला लिया कि 126 को काट के अब 36 खरीदेंगे, किसी भी कीमत पे हमें ये खरीदना है, क्योंकि वायुसेना कहती है भैया हमें ऐसे मत छोड़ो कि 126 को आपने कैंसिल कर दी, कुछ तो दिलवा दो तो उन्होंने 36 दिलवा दिए। तो मुझे लगता है उस मूड में भारत सरकार ने कहा, जो भी फ्रांस कहती है, मंजूर कर लो उसको। मेरा मानना है कि ये बहुत गलत फैसला हुआ है। जब आप प्रोक्योरमेंट कर रहे हो तो ठीक से होना चाहिए, सॉवरेन गारंटी होनी ही चाहिए। जब आप अमेरिका से ख़रीदते हैं तो उसमें गारंटी होता है फॉरेन मिलिट्री सेल्स के मुताबिक there is a sovereign guarantee involve. तो मुझे नहीं लगता कि ये ठीक uh, मामला है। बट उच्च न्यायालय ने अपने uh, लिहाज से कह दिया कि भाई कॉन्ट्रैक्ट अलग अलग प्रकार के होते हैं, हम उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहते।
आखिरी जो सवाल है रघु, वो ये है कि इन सारी प्रक्रिया में जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ है वो है हमारे डिफेंस पब्लिक सेक्टर यूनिट का, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का, जिसको कि इससे दरकिनार कर दिया गया है। मतलब 36 खरीदने के पहले पीछे ही ये मकसद नजर आ रहा है कि एच एल एच एल को, एक पब्लिक सेक्टर यूनिट को, जो कि हमारा नवरत्न है, उसको आप दरकिनार करके एक प्राइवेट कंपनी को, एक फॉरेन मैन्युफैक्चरर को आप पूरी तरजीह दे रहे हैं और उसे मनमाने तरीके से काम करने की पूरी छूट दे रहे हैं। उसके बारे में क्या कहना है?
दोबारा मैं यही कहूँगा कि उच्च न्यायालय ने इसके बारे में कुछ नहीं कहा है, आ, क्योंकि उनके पूरे जजमेंट में ये निकल के आता है कि जहाँ सरकार और रक्षा के मामले में नीति का सवाल है, पॉलिसी का सवाल है, हम उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहते। अगर कुछ न्याय का सवाल हो तो हमें बताया जाए।
कोई कानूनी मत, मत हाँ।
तो कोई कानूनी तो इसमें कोई कानूनी बात तो है नहीं, ये नीति है। अगर सरकार ये तय करती है कि हम प्राइवेट सेक्टर में बनाएंगे, ठीक है, इसके बारे में न्यायालय क्या कहेगा। पर हम लोग नागरिक विशेषज्ञ जो चिंतित हैं भारत के रक्षा रक्षा के साथ जुड़े हुए औद्योगिक क्षमता को लेके, अगर आज के दिन एचएएल के बराबर का या आसपास का आ, कोई भी निजी कंपनी हो तो मैं भी मना नहीं करता। आफ्टर ऑल भारत जब दूसरे देशों से ख़रीदता है, अमेरिका से ख़रीदता है या रफाल ख़रीदता है, ये सब निजी कंपनियां बना रही हैं। तो हम अगर बाहर से निजी कंपनी का मामला ख़रीद सकते हैं तो हम अपने से भी ख़रीद सकते हैं। पर आपके पास कौन सी ऐसी निजी कंपनी है भारत में जिसके पास ये क्षमता है? आ, एक भी भारत में निजी कंपनी ऐसा नहीं है जो हल्के से single propeller driven basic trainer aircraft भी बनाया हो।
तो सडनली आप कहते हो कि four and half four point five generation का लड़ाकू विमान जो है उसमें हम निजी कंपनी से बनाएंगे, it doesn't make sense.
उनका तजुर्बा ही नहीं है, उनका अनुभव, हाँ,
तजुर्बा ही नहीं है, क्षमता नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है।
और न अब्जॉर्ब कर सकेंगे।
बिल्कुल। तो अगर आप चाहते हो कि इनकी क्षमता को बढ़ावा दिया जाए तो आप एक डायलॉग कीजिए, एक नीति बनवाइए, एच के साथ बैठिए कि आप धीरे धीरे सब कॉन्ट्रैक्ट कीजिए अपने मैन्युफैक्चरर को और ये सब कॉन्ट्रैक्ट करते करते उनकी क्षमता को बढ़ाइए।
इसका मतलब है कि एचएएल को दरकिनार करके आपने राष्ट्रीय सुरक्षा की दृष्टि से अपने आप को कमजोरी किया है।
बिल्कुल किया है, क्योंकि आपने एक अच्छे खासे जो आपके पास क्षमता है उस कंपनी को आपने दरकिनार करके एक नई अनाड़ी कंपनी को लाके आप किसका क्या फ़ायदा कर रहे हो?
रघु, आज के लिए इतना ही, आ, लेकिन रफाल का मुद्दा जाने नहीं वाला है।
बिल्कुल।
इससे जुड़े जो सवाल हैं वो इतने महत्वपूर्ण हैं कि उनको नज़रअंदाज नहीं किया जाता है।
बिल्कुल।
इस पर हम दोबारा और भी चर्चा करेंगे, लेकिन आज तक के लिए इतना ही। NewsClick देखने का धन्यवाद।